मेरी प्यारी बच्चों, यह मेरी प्रीसातियों, शुप्रवाद, आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ, आप सभी बहुत अच्छे होंगी. प्यारी बच्चों, एक विक्ति था, जिसका नाम था कृष्ण कुमार सुकला. तो कृष्ण कुमार सुकला ने एक समिनार अटेंड किया, समिनार में उन्होंने पांसो का एक नोट निकाला, और उसको हाथों में लहराते हुए बोले, यह नोट किस विक्ति को चाहिए? सभी लोगों ने हाथ खड़े कर दिये, उन्होंने का बहुतों के हाथ खड़े हो रहे हैं, लेकिन मैं तो किसी एक ही विक्ति को यह दूँगा, रुकिये, पहले में परिक्षण तो कर लो, इस नोट को पाने का हगदार कौन हो सकता है? उन्होंने उस नोट को लिया, और उसके कई मोड किये, कई फोल्ड किये, बोले अब इसको कोन लेना चाहिए? बहुतोंने हाथ खड़े किये, उसके बाद उन्होंने का रुके? अभी भी देखता हूँ, उसने उस पान्सो की नोट को जमीन में रख दिया, और उसको पैरों ने कहा, देखा, मैं इस पान्सो के नोट के माध्यम से आपको ये बताना चाहता था, कि किसी भी कीमत पर हमारी वैल्यू कम नहीं होती है, मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे मित्रों, जो आपके पास सबसे मूर लिवान चीज है, वो क्या है? वो है आपका जीवन, कभी कभी हम लोग परिशानियों से निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं, और कई बार अपना जीवन समाप्त कर लेना चाहते हैं, कि मात्मत्या कर लेंगे, लेकिन जिस तरह 500 रुपे की कीमत, किसी भी कीमत पर घटी नहीं, चाहे उसके हमने हजारों फोल्ड किये, या उसको अनमोल धरोहर है, हमें किसी भी कीमत पर अपने जीवन से निराश नहीं होना चाहिए, और मेरे लाड़ले बच्चों, हर कीमत पर अपने जीवन में आशा को बनाए रखो, यह मान के चलो, कि मुसीबते थोड़ी देर के लिए आई हैं, आकर चली आएंगी, जब सोना आग म इतपता है, तभी तो वो कुन्दन बनता है, मुसीबते जो आती हैं, परिशानीय जो आती हैं, वो हमें परिफेक्ट बनाने के लिए यह अच्छा बनाने के लिए आती हैं, तो अपने जीवन की कीमत समझो और उसका आधर करो, इनी सब्दों के साथ मैं अपनी वानी के झाल झाल